नमस्कार फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है स्वाम अकेडमी यूटूब चैनल पर दोस्तो यूपी टी थी जो परिक्षा आपकी 2020 है उसके संबंद में महत्यपून अपडेट आप लोगों के लिए क्योंकि काफी जादा इस्टूराइन्स के कॉमेंट्स है उसी को मज्य न एग्ज्याम पैट्रन जो नया है वो किश्प्रकार से है इसकी उप्योगता और कटॉक में आपको बताया जाएगा साथ ही साथ काफी लोगों के क्या अंतर है तो यूपी टैट और सी टैट का अंतर भी आपको जो है समझाया जाएगा तो वीडियो को सेर करें बड़ी मात प्रेशिक्सिक्षा विभात इस परिच्षा को कराता है और इसके लिए जो महां हैं इसका फॉम में आप जो है इसका फॉर्म भर सकते हैं यदि बात की जाए इसके एक्जाम्स के संबंद में के एक्जाम आपका कब होगा तो एक्जाम जो है इसका अक्टूबर के लास्ट वीक में या आपका नौंबर के फर्ष्ट वीक में आपका एक्जाम्स होता है या फिर नौंबर के स्टर का लुट सी मिटिंग में आपका टे enfin साशंडा डूरी के संबन में आपको बताई ऐए तो यह जो क्वालिकेशन है इसके संबन में कुछ महत्यपूर्ण अपडेट है आप दिहान से समझेगा काफी लोगों के कमेंट से क्या एपीरिंग वाले इसमें भाग ले सकते हैं तो देखेगा इसमें एपीरिंग वाले इस्टुनेंट्स वो भाग ले सकते हैं जिनोंने फाश्ट इयर कम्पलीट किया हो फाश्ट इयर में आपको जो इस्टुनेंट्स पास है वो इस परिछा में भाग ले सकता है जिन्होंने पर्थम वर्ष में जो है क्वालिफाई कर लिया है B.A.D. या B.T.C. या D.L.A.D. जिसको बोलते हैं वो पास किया हुआ है तो आप जो है इसके भाग ले सकते हैं जूनियर और प्राइमरी दोनों परकाल के टैट में आप जो है आवेदन कर सकते हैं दोसरी क्वालिफिकर्शन ये है कि आपके पास जो है पास होना चाहिए आपको किन-किन परिक्षाओं में B.A.D. B.T.C. या आपका D.L.A.D. एक ही बात है या आपका D.A.D. या कोई ऐसा टीचिंग डिपलोमा जिसको सरकार मान्यता देती हो तो यहाँ पर आपको जो है दो वर्शे डिपलोमा कम से कम होना चाहिए तो ट्रेनिंग कोर्स है ये B.A.D. भी और आपका B.T.C. भी वो आपका कंप्लीट होना चाहिए तीसरी जो कंडिशन है वो ये है कि आपके पास जो है कम से कम 50% मार्क्स हो 50% मार्क्स हो आपके पास तो ही आप इसमें जो है अवेदन कर सकते हैं B.A.D. B.T.C. या आपका D.A.D. तो किसी भी परिक्षा जो भी आपने उतरिन किया हो कम से कम आपकी जो परसंटेज है वो 50% हो तो आप जो है T.E.T. का एजांप्स दे सकते हैं बाकी कंडिशन आपकी जो सेम है वो आप जो है B.A.D. या B.T.C. में परवेश परिक्षा या डिरेक्ट एडमिशन लेते हो उसके लिए जो क्वालिफिकेशन है यदि आप कंडिशन को पूरा करते हो तो वो ही U.P.T. में लागो होती है तो ये इसकी क्वालिफिकेशन की बात थी अब बात कर लेते हैं इसके सलेबस की तो प्राइमरी और जूनियर इस तरह का जो इसका सलेबस है वो सीटेट के मुकावरे काफी एजी रहता है क्योंकि सीटेट में जो है आपके पैड़ा गोगी कोश्चन फूशे आते हैं इसम पाइजयो के माज़म से भी देख सकते हैं तो यहां पर यदि न्यू अज्ञाम पेटरंस की बात की जाए तो पेपर फश्ट के लिए मैं आपको बता दूँ के जो आपका प्राइमरी लेविल के लिए होगा प्राइमरी में आप समन सकते हैं यह आप जोब करना चाहते हैं फर्ष्ट किलास से फाइव किलास तक के स्टूडेंस के लिए आप जो है प्राइमरी टीचर्स बनना चाहते हैं तो आपको जो है प्राइमरी टैट से गुजरना पड़ेगा प्राइमरी इस्तर का यदि आपको TAT देना है और क्लास वन से फाइव क्लास तक के लिए आपको जो है टीचर्स बनना है उस्तर परदेश के अंदर तो आपको जो है पेपर फर्ष्ट आपका क्वालिफाई करना होगा और ये जो पेपर है ये प्राइमरी स्तर का होगा आपका और तीन गंटे का एक्जाम से है जिसमें टोटल जो हैं 150 कोस्चन्स आपसे पूछे जाएंगे किन सब्जेक्ट से होंगे जरा स्ध्यान से समझेगा बाल विकास और सिक्षा मनोविज्ञान सभी के लिया निवाज यह तीस कोस्चन्स यहां से बनेंगे आपके परफेक्टली और यहां से पांच कोस्चन जो है पेडागोगी के आते हैं बाकी 25 कोस्चन जो है सिंपल सीधे तोर पर आपकी बुक से आते हैं हिंदी की यदि बात की जाए तो हिंदी से भी आपके 30 कोस्चन्स बनते हैं और 30 कोस्चन्स जो है बिल्कुल आसान जिसको हिंदी लेंग्वेज का ज्यान हो 10 इस्तर का आपका सलेवर सरता है जो 10 लेविल में आप तक जो पूछा जाता है ह इंदी, इंग्लिस या आपका जम्मैथ होता है वो भी आपका प्राइमरी लिविल का होता है यहाँ पर यदि प्राथनिक इस तरगी बात की जाए तो केवल अंक गनित के कोश्चन यहां से पूछे आते हैं और तीस कोश्चन सापके आते हैं इस पर यहाँ सेकंड लेंग्वेज में यदि चुनाओ की बात की जाए तो तीन लेंग्वेज आपकी मुख्य रूप से होती हैं संस्क्रत, इंग्लिस और उड़्दू तीनों लेंग्वेज में से कोई एक लेंग्वेज के लिए आपको जो है तीस कोश्चन के आंसर देने ह और यहां पर आपके लिए करने हैं हैं और आपके लिए परदान किये जाते हैं आपके लिए और यहां से बिए यहां से वर्था में ce i c amazed equation के लिए परदान की स militar means यदि बात की जाए नेगेटिव मार्किंग की तो नेगेटिव मार्किंग आपकी जो है इसमें नहीं होती है और इस बार भी नहीं होगी आप बात कर लेते हैं आपका जो पेपर सेकिंड होता है जूनियर इस्तर का जो आपका एक्जाम्स होता है उसमें कौन-कौन से कोश्च आपको पढ़ाना होगा और इसके लिए जो आपका सेलेवर्स है वो दो वर्गों में बाट दिया जाता है यादि पेपर सेकिंड की आपकी जूनियर इस्तर की बात की जाए तो यहां पर भी आपका जो एक्जाम्स है वो तीन गंटे का होगा और आपका जो 150 मार्क्स का कोश् होगा आपका दो परकाषए दो पार्ट में बटा हुआ होगा एक पार्ट होका साइंस वर् हो को आते हैं मैं तुम मेरी और ड्राइंस दोनों तर्गे का अता है और टीर कोश्चन के मेरिशू का आते हैं यह जो चारव सब्जक्ट हैं यह आपके साइंस वर्ट के स्टूडेंट्स के लिए हैं बाली का सनिवाजे रहेगा हिंदी के तीस कोश्चन्स जरूर आएंगे संस्क्रत इंगलिस और उड्डू में से कोई एक लेंग्वेज आपको चुननी है तीस कोश्चन्स के ल रहता है इसमें आपका जो पार्ट होता है वो होता है आपका सामाजिक अध्यान का इसमें सामाजिक अध्यान की जड़ी बात की जाए तो जिस परकार से सामान्य ज्यान के कोश्चन्स आते हैं केवल साइंस के कोश्चन्स छोड़कर के साट कोश्चन्स इसमें आएंगे इ इतियास वुगोल अर्फसास्त्र वगेरा से सभी प्रकार के कोश्चंस आते हैं साथ कोश्चंस और बाकी तीन सब्जेक्ट जो हैं बालविकास हिंदी और कोई एक लेंगवेज ये 90 कोश्चंस आपको जो है चुनने होते हैं बाकी जो साथ कोश्चंस है वो आपके लिए ये पाट आएगा आर्टवर्क के इस्टुरेंट के लिए बात किया है उपयोगीता के बारे में तो यह मैं आपको क्लियर कर दूँ कि यूपी टैट की उपयोगता उत्तर प्रतरदेस में बहुत मैट्यपून है यह defect में नना हैं तो उत्तर प्रतर टैट के लिए आपको क्वालिफाई करने चाहिए चूकि सही माइने में यह, सीट आट से इजी होता है और बहुत आसान होता है, यह क्वालिफाई करना तो इसकी उफ्योगिता यह ही है कि यह जू है आपका पांच वर्स तक वैलिड रहता है और इसके लिए जो है आपको एक बार क्वालिफाई करने के बाद जो है पाच वर्ष के अंदर यदि उत्तर परदेश में कोई भी वेकेंशिन निकलती है यदि आपने जूनियर इस तरका किया हुआ है तो जूनियर में अपलाई कर सकते हैं प्राइमरी का कटोप की यदि बात की जाए तो वही है जर्नल केंडिडेश के लिए आपका 90 कोशन्स सही होना चाहिए OBC, SC और ST के लिए आपका जो कोशन्स है वो 82 कोशन्स सही होने चाहिए तभी आप जो है इसके लिए क्वालिफाई माने जाओगे UPTAT और CTAT में क्या डिफरेंस होता है तो आपके लिए इस परस्ट कर दूँ के UP के अंदर उत्तर प्रदेश के अंदर जो है UPTAT की मायन्यता होती है उत्तर परदेश के अंदर जो कोई भड़ती निकलती है तो उसमें आप जो है यूपी टैट या सी टैट में से कोई एक परिक्षा आपके पास क्वालिफाई होना चाहिए तभी आप उसमें अपलाई कर सकते हैं सी टैट की यदी बात की जाये तो सी टैट आपका देखेगा यूपी के अंदर और आपका जो सेंटर है सेंटर के लिए आपको जो है मुक्हे रूप से केवी आता है आपका और जे और जो आपके विदाल्य हैं डि-e-e-s-s-b इस परकासे जो भी आपके सेंटर गुर्मेंट करने के चाहिए आप लोगों के लिए तो आपके पास बैद ओना में ये चाहिए तक बाइद रहता है जबकि यू पी टॉठ पांच वरस तक बै न रहता है एक बर एक बार क्वालिफाई करने के बाद आप साथ वर्स तक किसी भी न्यूक्ति में आवेदन कर सकते हैं तो दोस्तों उत्तर परदेश टैट और सी टैट का अंतर भी मैंने आपको समझाया है वीडियो के माध्यम से जो है उत्तर परदेश टीचा शिक्षा की लिए जो आपकी प करने वाद